प्रिय फौजी एवं डिफेंस pensioner यानी कि डिफेंस pensioner बंधु, जय हिंद। आज हम सब का या तो sparsh में माइग्रेशन हो चुका है या होने वाला है। जैसा आप स्क्रीन में देख ही पा रहे होंगे यहाँ कि twenty lakh fifty one thousand seven hundred thirty three pensioner already migrate हो चुके हैं। यहाँ आप देख पा रहे होंगे ब्रेकडाउन में आर्मी के 16.1 लाख हो गए हैं, एयरफोर्स के 58,000 हो गए हैं, जहां की डिफेंस सिविलियन के थ्री लाख थर्टी सेवन थाउजेंड हो गए हैं और नेवी के फोर्टी थ्री लाख फोर्टी थ्री थाउजेंड हो चुके हैं। यानी कि कुल मिलाकर आप कह सकते हैं 20 लाख और इक्यावन हजार के डिफेंस pensioner के pension sparsh में माइग्रेट हो चुके हैं, जो कि अभी तक बैंक दिया करती थी, पीडीए हुआ करती थी। तो यह सब तो कहानी आपको पता ही होगा। इतना आप कह सकते हैं कि 70% ऑलमोस्ट, जो कि एक आंकड़ा के मुताबिक यह अनुमान किया जा रहा कि 35 लाख फौजी बंधु और डिफेंस डिफेंस सिविलियन हैं, तो 35 में 20 लाख करीब हो चुके हैं। तो 60 टू 70% आप मान सकते हैं कि माइग्रेशन हो चुका। अब बात यहां यह है कि जिस तरह से माइग्रेशन बढ़ रहे हैं उसी तरह से हमारे डिफेंस pensioner की परेशानियां भी बढ़ रही है और उसी परेशानियां को कम करने के लिए आज मैं Narendra Kumar, wellness consultant, entrepreneur, trainer, living happily अपने चैनल के माध्यम से उन परेशानियों को कम करने के लिए एक pcda allahabad का, pcda प्रयागराज का sparsh की टीम ने जो नई अपडेट दिया है उसे मैं लाके आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूं। और यह सब हो पाया आपके कारण, आप सबों के कारण। यहां मैं बता दूं, API जिसका कि फुल फॉर्म कहलाता है एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस। आप अगर नहीं जान पाते हो तो आपको सारांश में बता दूं कि API में जो वर्ड आ रहे हैं एप्लीकेशन, इसका मतलब तो आप समझ ही पा रहे होंगे, ऐप जो होता है, इससे सॉफ्टवेयर का ही नाम है एप्लीकेशन, जो कि एक स्पेशल फंक्शन करता है। और इंटरफेस जो देख रहे हैं इसको आप समझ सकते हैं कि यह एक कंट्रैक्ट है, सर्विस है, किसके बीच? दो एप्लीकेशन के बीच। यानी कि अभी तक जो State Bank of India as a PDA दे रही थी, हमारे अकाउंट के सारे डिटेल्स को रख रहे थे, और अब sparsh ये सारे काम कर रहे हैं, पीडीए के काम कर रहे हैं, तो उनके पास किसका लाइफ सर्टिफिकेट अपडेट हो गया, किनका नहीं हुआ, किनका ड्यू है, क्या करना, इन दोनों सॉफ्टवेयर के बीच, यानी कि एसबीआई का pension पोर्टल के बीच और sparsh का जो टीसीएस का बनाया हुआ सॉफ्टवेयर, इन दोनों के बीच यह इंटरफेस करता है। और यह बताता है यह इंटरफेस API कि किस तरह से कम्युनिकेट किया जाए एक दोनों के रिक्वेस्ट के रिस्पॉन्स को। तो यही API है। हम ज़्यादा टेक्निकल आपको न बताते हुए हम आगे चलते हैं कि यह API हमें अंततः किस तरह से मदद करेगा, और इसीलिए हमने इस वीडियो का नाम दिया है रामबाण। यानी कि उन सारे pensioner जो कि बैंक जाके थक गए, सर्विस सेंटर जाके थक गए, स्वयं प्रयास करके थक गए, जिनका डेमोग्राफी फेल आ रहा है, डीएलसी अपडेट नहीं दिखा रहा, एमएलसी अपडेट नहीं दिखा रहा, तो उन्हें क्या करना है? इन्हीं ढेर सारी समस्याओं का आज आपके समक्ष मैं करने जा रहा हूं समाधान। तो आप हमारे साथ बने रहें और इसके लिए मैं आपको शुरुआत में ही आग्रह कर लूं, क्योंकि हमारे कई डिफेंस pensioner बंधु हैं जो कि हमारे चैनल को देखते तो हैं लेकिन 20% से ही कम लोग सब्सक्राइब किए हैं। तो कृपया आप सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने से हमारे चैनल को ग्रोथ, प्रोग्रेस, डेवलपमेंट का एक अच्छा अवसर मिलता है, जिससे हम और प्रमाणिक सूचना, जानकारी आपके लिए मुहैया करा सकूं और बड़ी से बड़ी टीम लगा सकूं। तो आपका एक सब्सक्रिप्शन, आपका एक लाइक हमारे लिए बहुत काम करता है। तो आइए अब हम वीडियो पर सीधा शुरू होते हैं। जिन किन्हीं डिफेंस pensioner का माइग्रेट हो चुका होगा तो इस तरह से एसएमएस आया होगा, क्रेडिटेड का आ रहा होगा, एसएमएस आ रहा होगा कि आप पीडीबी कर लीजिए, एसएमएस आ रहा होगा आप लाइफ सर्टिफिकेट जमा कर लीजिए। और जब आप जाते हैं यहां तो या तो सक्सेसफुली लॉगिन हो जाता है sparsh के मेन विंडो में, या फिर कुछ तरह की एरर आती है। तो ये सब अलग-अलग तरह के स्टेज होंगे और इस स्टेज को आपने अगर पार कर लिया होगा, अगर लाइफ सर्टिफिकेट आपने सबमिट कर लिया होगा तब तो बेहतर ही है। और अगर लाइफ सर्टिफिकेट आपने सबमिट नहीं कर पाए होंगे, जो कि एक एनुअल एक्टिविटीज होते हैं, कई तरह के परेशानियां तो आपके साथ या आपके मित्र बंधुओं संबंधियों के साथ हो रहा होगा, तो यह वीडियो आप सबों के लिए बड़ा ही अहम होने जा रहा है। यहां पर हम अभी तक क्या करते रहे थे, और sparsh पोर्टल में सर्विसेज में हम जाते थे। यहां आप देख पा रहे होंगे सर्विसेज, और सर्विसेज में जाके हम ट्रैक माइग्रेशन स्टेटस देखते थे। इसके बाद एक विंडो खुलता था जिसमें हम अपने सर्विस का A R O, record office, PPO number और पीडीए जो भी बैंक का नाम होते थे देते थे, और यहाँ कैप्चा देके आगे बढ़ जाते थे। यहाँ पर हम अपने सर्विसेज को सेलेक्ट करते थे, आर्मी एयरफोर्स नेवी। यहाँ हम अपने रिकॉर्ड ऑफिस को सेलेक्ट कर लेते थे, PPO नंबर देते थे, और इस तरह से यह सब करके जब हम सबमिट करते थे तो हमारे आता था कि नहीं एग्जिस्ट कर रहा, तो हम अनुमान यह लगाते थे कि हमारा डाटाबेस में नहीं है, यानी कि माइग्रेट नहीं हुआ है। और जिनका माइग्रेट हो जाता था उनका सब कुछ दिखा देता था। तो यह तो हुआ कि माइग्रेशन कैसे पता लगता है। फिर आधार कई का गलत आता था तो हम आधार देखते थे, फिर डेमोग्राफी फेल आता था। इस तरह से कई तरह से और भी फीचर्स थे जो मोबाइल अपडेट भी कर सकते थे, लेकिन मोबाइल अपडेट के लिए भी आपका माइग्रेशन अगर नहीं है तो नहीं हो पाता था। यहाँ भी देखिए डेमोग्राफी फेल, पीडीबी में जाते थे तो वहाँ भी डेमोग्राफी फेल, लाइफ सर्टिफिकेट के लिए जाते थे तो वहाँ, क्योंकि ये सब का मूल कारण क्या होता था, आपका PPO में जो फर्स्ट PPO है उसमें कुछ और नाम है, डेट ऑफ बर्थ है, चाहे वो शॉर्ट नेम हो या सीक्वेंस का अंतर हो, जो आधार के डेमोग्राफी कवर किए गए हैं उसमें कुछ और है, यानी कि आपने एरर बस या जो भी प्यूरिफिकेशन के उद्देश्य से कुछ डिजाइनर्स नेम आ चुके थे आधार में, जो कि PPO से मिसमैच हो रहे थे, यानी कि सर्विस रिकॉर्ड में जो आपने नाम दिया, यानी कि जो टेन में नाम दिया था, वहां कहीं ना कहीं डिफरेंस हो रहे थे और यही कारण था कि डेमोग्राफी फेल हो रहा था। इन सबों से कैसे निजात पाया जाए? कई बुजुर्ग लोग हैं जो आधार नहीं करना चाहते क्योंकि उनसे उनका संपत्ति का ब्यौरा का है जुड़ा हुआ, वो नहीं करना चाहते थे, असुविधा थी, परेशानियां और बढ़ने की संभावना थी। इन्हीं सारी आप सबों कमेंट करते हैं हमारे चैनल में, कई सोशल मीडिया में, इन सभी कमेंट्स जो आप करते हैं इसे डाटा एनालिस्ट के द्वारा एनालाइज किया जाता है, देखा जाता है, हमारे द्वारा भी, बड़ी-बड़ी कंपनियों के द्वारा भी, आपके भी सोशल मीडिया को डाटा एनालाइज किया जाता है और आगे उस पर कार्रवाई किया जाता है। और इसी दिशा में pcda प्रयागराज ने अभी एक न्यू मेनू इंट्रोड्यूस किया, sparsh माइग्रेटेड PPO, जिसमें आप आइडेंटिफिकेशन स्टेटस चेक कर सकते हैं। यानी कि जो अभी तक हम करते रहे थे, अपने PPO को चेक करते थे आया कि नहीं, यह काम आप यहां कर सकते हैं। यहां आप देख पा रहे होंगे कि आइडेंटिफिकेशन स्टेटस यानी कि आपका लाइफ सर्टिफिकेट जमा हुआ या नहीं, इसके लिए आप जब टॉप राइट टॉप कॉर्नर को करेंगे, यहां sparsh PPO नंबर आएगा। यहां आपको और भी तीन ऑप्शन है, चाहे आप sparsh PPO अगर आपको मिल चुका है, ई PPO है, रेजिमेंटल नंबर है या बैंक अकाउंट नंबर है, इन चारों में से कोई भी एक डाटा आप दीजिए और इस तरह से यह स्क्रीन आ जाएगा। आप यहां देख पा रहे होंगे इन महानुभाव का, मुथु स्वामी का ओरिजिनल PPO नंबर दिखाया जा रहा है, यहां नाम दिख रहा है, sparsh PPO नंबर दिख रहा है, डेट ऑफ लास्ट आइडेंटिफिकेशन इन्होंने कब किया, ये महानुभाव ने 14 नवंबर 2022 को किया और आइडेंटिफिकेशन ड्यू कब है, 30 नवंबर 2023, यानी कि इस एक साल के लिए ये निश्चिंत हो गए। मोड ऑफ आइडेंटिफिकेशन क्या था इनका, जीवन प्रमाण था। इनका सर्विस नंबर दिख रहा है, Aadhaar number, PAN number, mobile number और बैंक अकाउंट नंबर। अगर इस तरह का स्क्रीन आपको आ रहा है, इसका मतलब आपने सक्सेसफुली कर लिया है, तो अब आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। तो यह काम आप घर बैठे ही बगैर बैंक गए कहीं कुछ किए हुए ही यह स्टेप को फॉलो कीजिए और यहां तक आपको आ जाएगा। अब आपको अगर PPO नंबर ही नहीं मालूम है तो क्या करना है, इसके लिए माइग्रेशन इनटू sparsh मेनू में, जो कि नंबर वन मेनू हुआ करता था, अब नंबर टू मेनू हो गया, यहां क्लिक करें, यहां क्लिक करते ही आपको सब कुछ पता चल जाएगा। यहां आपको PPO जनरेट हुआ है, वो PPO नंबर वगैरह सब आ जाते हैं। अब अगर परेशानी तब होती है जब आपका वहां नहीं आ रहा है, माइग्रेशन हुआ या नहीं हुआ ये पता ही नहीं चल पा रहा है, तो अगर आपके पास sparsh का PPO है तब वो PPO नंबर लेके आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, जो भारत के एक सबसे बड़े लेंडर हैं, बैंक है, अगर वो आपके पीडीए रहे हैं अभी तक, pension डिसबर्सिंग एजेंसी, तब आप अपने उस शाखा, pension पेइंग शाखा में जाइए, या फिर अगर उपलब्ध नहीं हो पा रहा, वहां सुविधाजनक नहीं है, तो भारतीय स्टेट बैंक के किसी भी शाखा में आप पहुंच सकते हैं। pcda के आदेश के मुताबिक वो आपको इस तरह का एक लाइफ सर्टिफिकेट देंगे जिसमें भर के देना है। मूलतः आपके डाटा को उन्हों, उन्हें लेना है sparsh PPO नंबर, जो कि आप pcda allahabad, मैंने मीनू पूरा दिखाई दिया किस तरह से लेना है। sparsh PPO नंबर अगर आपके पास है और अकाउंट नंबर, ये दो चीज वो अपने API, जो कि मैंने बात किया, वहां API में वो डालेंगे और जैसे वो डालते हैं यहां आपके सारे डाटा उनके स्क्रीन पर फेच हो जाएंगे। आप यहां देख पा रहे होंगे कि अगर माइग्रेट हुआ है तो आपके sparsh PPO दिखेंगे, अकाउंट नंबर दिखेंगे, आपके PPO नंबर ओल्ड दिख रहे हैं, सर्विस क्या है, आईएफएससी कौन सा कोड है, किस ब्रांच से ले रहे हैं, pensioner का नाम, service name, date of birth, service, date of retirement, category और रैंक। यहां आपको बैंक रेफरेंस नंबर दिख रहा, sparsh टोकन नंबर दिख रहा और इस इन महानुभाव ने कब जमा किया था यह भी दिख रहा है। यहां देख पा रहे होंगे कि 27 दिसंबर को ही इन्होंने जमा किया है, यानी कि यह इन्होंने जमा कर लिया है लाइफ सर्टिफिकेट। तो यह स्टेटस की जानकारी अगर आपको नहीं है तो भारतीय स्टेट बैंक के किसी भी शाखा में जाएं, अगर आपको संदेह है कंफर्मेशन आया नहीं आया, किए नहीं किए, तो आप जाके यहां चेक कर सकते हैं। यह आपको बता देंगे कि लास्ट आइडेंटिफिकेशन डेट कब किया गया है। अगर आपका इस साल का दिखा रहा है, यानी कि फर्स्ट नवंबर के बाद का दिख रहा, तो फिर कोई बात ही नहीं, बल्ले बल्ले ही है, आपको बधाई हो, आपका लाइफ सर्टिफिकेट जमा हो चुका है। अगर नहीं हुआ है तब वो यहां सर्टिफिकेट टाइप सेलेक्ट करेंगे, सर्टिफिकेट रिसीविंग डेट आपके दिए हुए एप्लीकेशन के आधार पर, यही एप्लीकेशन जो आपने दिया वहां से वो डाटा पिक करेंगे, एम्प्लॉयमेंट है, री एम्प्लॉयमेंट है, यहां आपके सारे डाटा को शुरुआती स्क्रीन में डालेंगे और यहां फेच होगा और यहां पर दो ऐड करेंगे आपके लाइफ सर्टिफिकेट, री एम्प्लॉयमेंट सर्टिफिकेट या कोई डिपेंडेंट अगर होंगे, डिपेंडेंट फैमिली pensioner, तो उनका एक स्क्रीन और आ जाता है इनकम का। तो तीनों सर्टिफिकेट यहां वो डालेंगे और यहां सबमिट कर देंगे। सबमिट करते ही आपका सीधा, जैसा कि हमने API को बताया, यह sparsh के पोर्टल में डायरेक्ट चला जाता है और आपको तुरंत के तुरंत एक्नॉलेजमेंट भी दे दिया जाएगा। तो यही मूल है कि किस तरह से आप अपना आइडेंटिफिकेशन स्टेटस हुआ या नहीं कैसे पता कर सकते हैं। pcda के वेबसाइट में हमने पूरा डेमो करके दिखाया। अगर नहीं हुआ है तो आप बैंक जाके पता भी कर सकते हैं और जमा भी कर सकते हैं। तो यह बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही अहम सी जानकारी है, अपडेट है, जो आप सबों के लिए बड़ा ही लाभकारी होने जा रहा है। और हमारा चैनल का निरंतर यही प्रयास रहा है कि सारे अपडेट को आपको जल्द से जल्द <clears throat> सूचना के रूप में नहीं, खबर के रूप में नहीं, जानकारी के रूप में, नॉलेज के रूप में, यानी कि उस सूचना को हम कन्वर्ट करते हैं किस तरह से आप इस्तेमाल कर सकें, यूजेबल इंफॉर्मेशन जिसे नॉलेज कहते हैं, उस नॉलेज को एक्सपीरियंस के आधार पर, अध्ययन के आधार पर आप सबों के सामने मैं प्रस्तुत करते रहता हूं Living Happily में। और अब अंत में आप सबों से आग्रह करता हूं, डिफेंस pensioner आप चाहते हैं कि हमारा चैनल देश का डिफेंस pensioner के लिए एक नंबर वन चैनल के रूप में साबित हो, तो आप अवश्य ही Subscribe करें। अगर आपको तनिक भी लगता है कि हमारा चैनल आपको वैल्यू एडिशन कर रहा तो आप Subscribe करें, लाइक करें, कमेंट करें, अपने समस्याओं को लिखें, पूछें, बताएं, हम उसका जल्द से जल्द जवाब देने का प्रयास करेंगे। अपने मित्रों संबंधियों के साथ साझा करें ताकि उन्हें भी पता लगे, और बेल आइकन तो अवश्य ही हिट करें ताकि हमारी सारी वीडियो की अपडेट आप तक तुरंत पहुंच सके और आप देख सकें। इसके साथ ही हम अपने Living Happily चैनल में वेलनेस से संबंधित आपको किस तरह से फिट रखा जाए, क्योंकि इस उम्र में pensioner हो, मैं मान रहा हूं कि एवरेज उम्र साठ से ज़्यादा होगा जो पहले डिस्चार्ज नहीं लिए हैं, तो सेहत के लिए भी जरूरी है। सेहत से संबंधित भी हम वीडियो बनाते रहते हैं, आप अवश्य देखें। और अगर आप चाहते हैं कि हमारे चैनल से जुड़ें तो आप मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हैं, जो कि बड़ा ही नगण्य मात्र की आपको शुल्क देना पड़ेगा और हमसे जुड़ सकते हैं। मैं आपको हैंड होल्डिंग सपोर्ट, हर तरह का सपोर्ट दे सकता हूं, देता हूं। तो इस तरह से आप हमारे मेंबरशिप को भी ज्वाइन कीजिए। और अंत में बहुत बहुत धन्यवाद, दिल की गहराइयों से धन्यवाद। आप अपने जीवन का बहुमूल्य समय हमारे साथ देते हैं, इसी तरह से आप हमारे साथ बने रहें और मैं आपके लिए निरंतर बेहतर से बेहतर वीडियो देते रहूंगा। जय हिंद।